हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, सिंपल और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है, corpus linguistics के ऊपर। corpus linguistics की तरफ जाने से पहले हमें पता होना चाहिए कि corpus क्या है। तो हम लोग डिफाइन करेंगे corpus को, उसकी एटमोलॉजी देखेंगे, corpus की काइंड्स और एडवांटेजेस के बारे में बात करेंगे और हम corpus linguistics की लीगल डेफिनेशंस देखेंगे कि डिफरेंट लिंग्विस्ट्स ने किस तरह से corpus linguistics को डिफाइन किया है और corpus linguistics की हम लोग हिस्ट्री और स्कोप के बारे में भी तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास etymology and definition of corpus. ये जो वर्ड corpus है ये डिराइव किया गया है लेटिन वर्ड से। एटमोलॉजी किसे कहते हैं? किसी भी वर्ड का जो ओरिजिन होता है उसे क्या कहते हैं? एटमोलॉजी। ये जो वर्ड corpus है ये डिराइव किया गया है लेटिन वर्ड से, जिसका मतलब होता है बॉडी। अब ये जो वर्ड corpus है ये असल में एक सिंगुलर वर्ड है, इसका प्लूरल होता है कॉर्पोरा। अब ये जो वर्ड corpus है ये इसका मतलब होता है बॉडी, ग्रुप या फिर पीपल या कलेक्शन को ये जाहिर कर रहा है, जिसमें रेफ़र किया जाता है किसी भी टेक्स्ट को, किसी भी तरह के एनी टेक्स्ट को रिटन और स्पोकन फॉर्म में जो भी टेक्स्ट आ जाता है, जो हम बोल रहे हैं, जो हमने लिखा हुआ है यहाँ पे, ये सारे का सारा क्या है? कॉर्पोरा है, यानी कि ये क्या है? corpus है। ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं, तो ये सारे का सारा टेक्स्ट जो है ये क्या है? corpus है। इसकी होगी एटमोलॉजी। अब हम इसकी डेफिनेशंस की तरफ आ जाते हैं। इसकी डेफिनेशंस को हम देखेंगे। सबसे पहले एक इसकी जो आम से हम इसको किस तरह डिफाइन करते हैं, corpus जो है कलेक्शन ऑफ टेक्स्ट है जो कि linguistic एनालिसिस में यूज़ की जाती है, जो कि यूजुअली डेटाबेस फॉर्म में स्टोर किया जाता है। वो किस तरह से, यानी कि जिसे हम कंप्यूटर से एक्सेस कर सकते हैं, हम मोबाइल उठाते हैं, कोई भी वर्ड सर्च करते हैं गूगल पे, हमें इतनी सारी उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दी जाती हैं। ये सारे का सारा क्या है, ये हमारे पास आ जाता है एक सॉफ्ट फॉर्म में जो डेटा आ जाता है वो सारे का सारा टेक्स्ट corpus है। उसके अलावा हम जो बोल रहे हैं, हमारे जो स्पीच साउंड है, हमारे जो स्पीच के अंदर जो भी फॉर्म है, जो भी टेक्स्ट है, जो वर्ड्स हम यूज़ कर रहे हैं, ये सारे का सारा क्या है? corpus है। ये तो हो गई इसका एक आम सा कॉन्सेप्ट। अगर अब हम देखें कोई इसकी लीगल डेफिनेशन, जिसमें हम लैंग्वेज लर्नर्स ने, इंग्लिश लैंग्वेज लर्नर्स ने जो हमें डेफिनेशन दी है corpus की, वो है कि corpus क्या है, ये है collection of writings, conversation, speeches. यानी कि क्या आ गई है इसमें, किसी भी ऑथर की जो राइटिंग्स आ जाती हैं और जो हम बातचीत कर रहे होते हैं कॉन्वर्सेशन के दरमियान हमारे जो स्पीच फॉर्म्स हैं वो सारे के सारे जो पीपल यूज़ करते हैं अपनी स्टडी के दरमियान दौरान किसी भी लैंग्वेज में। अगर हम उर्दू में बात कर रहे हैं, हिंदी में बात कर रहे हैं, तो हमारे जो वर्ड्स हैं, स्पीच साउंड्स हैं, जो स्पीच फॉर्म्स हैं, जो टेक्स्ट है, वो सारे का सारा क्या है? corpus। जो आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है रिटन फॉर्म में, तो वो सारे का सारा क्या है? corpus है। ठीक हो गया, कॉर्पोरा है प्लूरल फॉर्म में। उसके अलावा जो कलेक्शन ऑफ पोएम्स हैं, सॉन्ग्स हैं, पेंटिंग्स हैं, ये सारे के सारे क्या हैं? ये भी corpus ही है। मेडिकल में के फील्ड में corpus को किस तरह डिफाइन किया जाता है, मेडिकल वाले कहते हैं ह्यूमन और एनिमल बॉडी स्पेशली जब वो डेड हो तो वो क्या कहलाती है? कॉर्पस कहलाती है। ठीक हो गया। उसके बाद है जी अगर इसकी लीगल डेफिनेशन यानी कि लिंग्विस्ट्स की तरफ से कोई भी हमें जो डेफिनेशन प्रोवाइड की गई है कॉर्पस की, तो उसको हम जब देखेंगे तो हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छी तरह से हमें हमें क्लियर हो जाएगा। The main body of a thing specially the principal of a fund, trust और स्टेट एज डिस्टिंक्ट फ्रॉम इनकम और इंटरेस्ट। ये तो हो गई इसकी लीगल डेफिनेशन कि कॉर्पस आखिर है क्या। तो आपको ये बात क्लियर हो गई होगी कि जो भी हमारे पास आ जाते हैं रिटर्न या फिर स्पोकन फॉर्म में जो भी टेक्स्ट है वो सारे का सारा क्या कहलाता है हमारे पास? कॉर्पस कहलाता है। कॉर्पोरा, यूज़ ऑफ कॉर्पोरा कि कॉर्पोरा यानी कि जो कॉर्पस है ये कहाँ कहाँ हम लोग यूज़ करते हैं। ऑब्जेक्टिव वेरिफिकेशन ऑफ रिजल्ट्स, जो भी हम आ, कोई भी एनालिसिस कर रहे हों लिंग्विस्टिक्स में तो उसकी जो वेरिफिकेशन होती है रिजल्ट्स की, ऑब्जेक्टिव यानी कि हमारे पास वैलिड फॉर्म में, सॉफ्ट फॉर्म में हो या फिर वो हमारे पास हार्ड फॉर्म में हो, रिटन फॉर्म में हो, स्पोकन फॉर्म में हो, हम प्रेजेंट कर रहे हों या फिर हम आ, किसी को डिस्क्राइब कर रहे हों, वो सारे के सारे हमारे रिजल्ट्स जो होंगे वो टेक्स्ट में होंगे ना, वर्ड्स में लिखे हुए होंगे, तो वो क्या कहलाता है? कॉर्पोरा है। Corpora show how people really use the language, they do not provide imaginary data. Imaginary data नहीं होता बल्कि रिटन फॉर्म में उनके सामने प्रेजेंट किया जाता है, दिखाया जाता है। जैसे आपको स्क्रीन पे ये वर्ड्स नज़र आ रहे हैं, ये क्या है? ये कॉर्पोरा है जो आपको रिजल्ट दिखा रहा है लैंग्वेज के अंदर। ठीक है, इंग्लिश लैंग्वेज में आपके पास सामने स्क्रीन के ऊपर वर्ड्स लिखे हुए नज़र आ रहे हैं, तो ये क्या है? कॉर्पोरा है। Quantitative data shows that what occurs frequently and what occurs rarely in the language. जो इसका तीसरा यूज़ है वही बताता है कि जब हम किसी भी uh, किसी भी किसी भी चीज़ को जब हम एनालाइज करते हैं, जो उसके रिजल्ट्स होते हैं, उसके जो क्वांटिटेटिव फॉर्म होती है, यानी कि जब हमें नंबर्स में रिजल्ट्स दिए जाते हैं तब वो बताता है कि कोई कोई भी एक वर्ड, जैसे सपोज दैट इस वीडियो में अगर मैं ये एनालाइज करना चाहूँ कि ये वर्ड जो है कॉर्पस वो मैंने कितनी बार यूज़ किया है, तो जब हम उसको क्वांटिटेटिवली रिजल्ट उसके देंगे तब मैं बताऊंगी कि सपोज दैट इस वीडियो में ये जो वर्ड कॉर्पस है वो मैक्सिमम 52 यानी कि एक ओरिजिनल रियल नंबर दिया जाएगा कि 50 टाइम्स और 60 टाइम्स जो है या फिर 15 टाइम्स ये वर्ड यूज़ किया गया है। तो यहाँ पे जब हमें उसकी फ्रीक्वेंसी बताई जाती है किसी भी वर्ड की लैंग्वेज के अंदर, तो वो किस तरह से हमें प्रोवाइड की जाती है? कॉर्पस के थ्रू प्रोवाइड की जाती है। Because of the IT technology, IT technology की वजह से we can conduct fast complex studies, process more material than by hand. यानी कि आईटी टेक्नोलॉजी की वजह से, कंप्यूटर की मदद से, स्मार्टफोन्स की मदद से हम लोग क्या करते हैं कि हमारे पास हायर रेट ऑफ प्रोसेसिंग आ गया है और हम इसे बहुत ही अच्छे से कंडक्ट भी कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को, किसी भी सिस्टम को एनालाइज कर सकते हैं, बनिस्बत उसके जब हम हाथ से करने उसको बैठते हैं तो कंप्यूटर के थ्रू वो काम जो है वो बहुत ईजीली हो जाता है और बहुत ही मिनटों में हो जाता है, आसानी से हो जाता है। ये तो हो गया इसका यूज़ हो गया। अब क्या है कॉर्पोरा के काइंड्स क्या हैं?
कॉर्पस की काइंड्स है हमारे पास स्पीच हो गया रिटन हो गया या फिर मिक्स्ड हो सकते हैं। हमने सबसे पहले बात की थी कि कोई भी टेक्स्ट जो स्पीच फॉर्म में हो रिटन फॉर्म में हो या फिर मिक्स्ड हो तो वो क्या कहलाएगा हमारे पास? वो सारे का सारा क्या है? कॉर्पस ही है। सिंक्रोनिक हो सकते हैं डायक्रॉनिक हो सकते हैं स्टैंडर्ड और डायलेक्ट हो सकते हैं पेपर और इलेक्ट्रॉनिक वो किस तरह से? पेपर इलेक्ट्रॉनिक हमारे सामने है कि जो हमारे पास हार्ड फॉर्म में होगा बुक्स की फॉर्म में जो भी डेटा मौजूद है हमारे पास पेपर के ऊपर जो लिखा हुआ है, वो सारे का सारा क्या है? वो पेपर कॉर्पोरा है और जो इलेक्ट्रॉनिक यानी कि जो हमारे पास सॉफ्ट फॉर्म में है मोबाइल्स के अंदर हमने स्टोर किया हुआ है, जितनी फाइल्स रखी हुई हैं हमारे कंप्यूटर में और हमारे लैपटॉप में जितनी भी फाइल्स पड़ी हैं, वो सॉफ्ट फॉर्म में है, वो क्या है? इलेक्ट्रॉनिक डेटा है हमारे पास। मोनोलिंगुअल मल्टीलिंगुअल ये भी समझ आ, आ जाती है। एनोटेटेड और रॉ टेक्स्ट जो है एनोटेटेड क्या होता है? जिसको हम लोगों ने एनालाइज करके रख रखा हो और जो रॉ टेक्स्ट हो यानी कि उसमें से हम लोगों ने सेपरेशन किसी भी चीज़ की नहीं की उसको अभी किसी भी यूज़ में नहीं लाया गया। ठीक हो गया? ये हो गई इसकी थोड़ी काइंड्स अब हम बात करते हैं कॉर्पस लिंग्विस्टिक क्या है। कॉर्पस लिंग्विस्टिक्स को जब हम इसको डिफ़ाइन करेंगे तो हम इसके डिफरेंट जो लिंग्विस्ट्स ने डेफिनेशंस दी हैं उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे क्रिस्टल डेविड ने किस तरह से कॉर्पस लिंग्विस्टिक्स को डिफाइन किया है। क्रिस्टल डेविड कहते हैं कि कॉर्पस लिंग्विस्टिक्स जो है ये उन प्रिंसिपल्स और प्रैक्टिसेस को डील करती है जो हम लैंग्वेज की स्टडी में आमतौर पर इस्तेमाल कर रहे होते हैं। वो किस तरह से कि वो प्रिंसिपल्स वो प्रैक्टिसेस जो हम एक लैंग्वेज में यूज़ कर रहे हैं कंप्यूटर कॉर्पस के थ्रू। वो कहते हैं कि मशीन जो रीडेबल टेक्स्ट होते हैं ना, आमतौर पर आम रूटीन में कंप्यूटर कॉर्पस क्या है, एक large body of machine readable text है। वो सारे के सारे प्रिंसिपल जो हम एक लैंग्वेज में यूज़ कर रहे हैं तो वो हमें ईजिली एक्सेस कहाँ से आ जाते उन किस तरह से एक्सेस कर सकते हैं हम? कंप्यूटर्स के थ्रू कर सकते हैं, हम मोबाइल्स के थ्रू उनको एक्सेस कर सकते हैं, हम जाते हैं गूगल पे कोई भी वर्ड एंटर करते हैं, हम लिखना चाहते हैं कि हमें क्या चाहिए, एक लैंग्वेज इंग्लिश के बारे में पार्ट्स ऑफ स्पीच चाहिए, तो फ़ौरन से हमें सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो ये सारा का सारा क्या है हमारे पास? कॉर्पस है। और इंग्लिश लैंग्वेज में इसकी स्टडी क्या कहलाती है? कॉर्पस लिंग्विस्टिक्स, क्योंकि लिंग्विस्टिक्स क्या है? Scientific study of any language. अच्छा, जॉन सिंक्लेयर कहते हैं it is a collection of naturally occurring language text chosen to characterize a state और वैरायटी ऑफ अ लैंग्वेज। ये तो आम सी बात जो हम शुरू से कर रहे हैं कि ये collection of naturally occurring occurring language text है, यानी कि जब जो हम बोल रहे हैं, जो हम लिख रहे हैं, नेचुरली ये सारा कुछ हो रहा है, वर्ड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, ये जो टेक्स्ट है हमारे पास, तो ये क्या कहलाएगा? उसको किसी भी लैंग्वेज में, चाहे वो हिंदी हो गई, उर्दू हो गई, इंग्लिश हो गई, तो ये सारे वर्ड्स जो हैं ये क्या कहें कहलाएंगे हमारे पास? उसी भी उस लैंग्वेज के कॉर्पस होगा, उसका कॉर्पोरा होगा। लीच कहता है one well known corpus linguist calls corpus linguistics computer corpus linguistics. अच्छा, लीच ने तो डायरेक्टली कॉर्पस लिंग्विस्टिक्स को कंप्यूटर से ही रिलेट कर दिया है। वो किस तरह से कि अब अगर जब हम बात करते हैं कि हमने जो भी वर्ड्स हैं वो चाहे रिटन फॉर्म में हो चाहे स्पोकन फॉर्म में हो, जो टेक्स्ट है उसके बारे में बात करते हैं, तो हम लोगों ने देखा है कि अगर किसी भी वर्ड के बारे में बताना हो, उसकी फ्रिक्वेंसी के बारे में, जैसे हमने यूज़ में देखा था या फिर हम सॉफ्ट फॉर्म में ले रहे हों या फिर हार्ड फॉर्म में तो वो सारे का सारा मोस्टली क्या है, आजकल हम किस तरह से डेटा और टेक्स्ट को एक्सेस कर सकते हैं, कंप्यूटर्स के थ्रू कर सकते हैं। तो वो कहते हैं कि कंप्यूटर के जो corpus linguistics है, corpus linguistics असल में क्या है, कंप्यूटर corpus linguistics है, ठीक है। ये एक नई फिलोसॉफिकल अप्रोच है। अच्छा, बाइबर कहते हैं corpus linguistics makes it possible to identify the meanings of words by looking at their occurrences in natural context rather than relying on intuitions about how a word is used or incomplete citation collections. ये बात, ये एक बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है जिसमें हमें बताया जा रहा है कि जो corpus linguistics है वो हमारे लिए क्या पॉसिबल बना देती है कि जो हमारे पास वर्ड्स हैं उनकी जो नेचुरल अकरेंसेस हैं। अभी हमने बात की है कि जब हम बोल रहे हैं और या फिर हमारे आपके सामने ये जो स्क्रीन के ऊपर लिखा हुआ आ रहा है, ये नेचुरली जो वर्ड्स हमने प्रोड्यूस किए हैं, ये तो बात तय है कि अगर हम किसी से कम्युनिकेट करना चाहते हैं तो बोलना तो लाजमी ही है। अपना मैसेज कन्वे करने के लिए, किसी को कुछ कुछ समझाने के लिए, कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए, अपना मैसेज देने के लिए कुछ भी हम मैसेज कन्वे करना चाहते हैं, या फिर हम उसको बोल के बताएंगे या फिर लिख के बताएंगे, तो ये सारे का सारे उसकी अकरिंग क्या कहलाती है, corpus linguistics में आ जाती है। अब जी जो notable English language के कॉर्पोरा हैं, कॉर्पोरा हम हमने बात की है क्या है, टेक्स्ट है, ठीक। अब जो notable English language में आ जाते हैं कॉर्पोरा, वो कौन कौन से हैं, ए एन सी, यानी कि इसकी एग्जांपल्स। कॉर्पोरा असल में मैं आपको ये बात बता दूं कि यानी कि जितने भी हम लोगों ने डिक्शनरीज प्रोड्यूस की हैं, आज तक प्रोड्यूस हो चुकी हैं, ठीक है, लिंग्विस्ट्स ने English language के अंदर जितनी भी डिक्शनरीज बनाई हैं तो वो सारी की सारी क्या क्या कहलाएंगी, English language के कॉर्पोरा होगा। ए एन सी किसको जाहिर कर रहा है, American National Corpus, यानी American American National Corpus, B N C British National Corpus और सी ओ सी ए कोका, ये है the Corpus of Contemporary American English. और उसके बाद है आइस, आइस का है the International Corpus of English. ये हो गया हमारे पास क्लियर। ये इसके नोटेबल जो corpus थे, कॉर्पोरा है English language का, वो है हिस्ट्री ऑफ corpus linguistics. इसकी हिस्ट्री के बारे में जब हम बात करते हैं तो हमारे पास, हम थोड़ा पीछे चले जाएं अगर, तो सबसे पहले यानी कि thirty years ago, suppose that आज से आज से तीस साल पहले जब corpus linguistics का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुआ था, तो यानी कि जितना भी तीस साल पहले की बात कर रहे हैं, उससे पहले कितनी सारी राइटिंग्स होंगी, कितना सारा कुछ मतलब कि लैंग्वेज के बारे में कितना कुछ लिखा जा चुका होगा और कितने सारे कॉन्सेप्ट्स होंगे, उन सब को ये मतलब एक इम्पॉसिबल सा एक टास्क लगता था कि उस सारे के सारे डेटा को जो हमारे पास हार्ड फॉर्म में है, बुक्स में है, जितनी आप इमेजिन कर लें कि वर्ल्ड की जितनी भी लाइब्रेरीज़ हैं, उस सारे के सारे डेटा को हम लोगों ने क्या करना है, सॉफ्ट फॉर्म में लेके आना है, कंप्यूटर के ऊपर लेके आना है। तीस साल पहले ये काम बहुत ही क्या लगता था, एक इम्पॉसिबल सा टास्क लगता था कि किस तरह से मिलियन ऑफ वर्ड्स को हम एक तरतीब से प्रोसेस कर सकते हैं, ठीक हो गया। अच्छा, आहिस्ता आहिस्ता हम किसकी बात कर रहे हैं, हिस्ट्री की बात कर रहे हैं कि corpus linguistics जो है वो किस तरह से एक आज हमारे पास एक सेपरेट लिंग्विस्टिक की ब्रांच बन के आ चुकी है हमारे सामने कि हम क्या करते हैं, अपना मोबाइल उठाते हैं, अपना लैपटॉप उठाते हैं, अपना पीसी उठाते हैं, क्या करते हैं, एक वर्ड को हम एंटर करते हैं और हमारे पास उसके बारे में वर्ल्ड की जितनी भी इंफॉर्मेशन आज तक गैदर हो चुकी हैं, वो सारी की सारी हमारे पास स्क्रीन के ऊपर सामने आ जाती हैं। तो ये सारा कुछ इतनी आसानी से तो नहीं हुआ ना, इसके पीछे बहुत ही एक ल्यूनेटिक वर्क था, एक हार्ड वर्क जो है वो किस तरह से कौन कौन से लोगों ने उसके बारे, उसके ऊपर काम किया, आज वो हम तफसील से देखने जा रहे हैं, ठीक है। अच्छा थर्टी ईयर्स अगो ये काम लगता था, एक इम्पॉसिबल टास्क लगता था। ट्वेंटी ईयर्स अगो जब ये थोड़ा सा यानी कि ल्यूनेटिक लगता था, लेकिन स्टिल एक मार्जिन मिल गया था कि हाँ ठीक है, ये काम पॉसिबल है, इम्पॉसिबल नहीं है, ठीक है। टेन ईयर्स अगो जब जी आ, क्या हो गया था, कंप्यूटर हम आ, मान लें कि कंप्यूटर जो है थोड़ा सा आम हो गया था, लोग सब यानी कि एक पब्लिक उसमें हैंड में आ गया था, तब जी ये बात जो है वो पॉसिबल, क्वाइट पॉसिबल थी, लेकिन स्टिल एक ल्यूनेटिक काम था कि किस तरह से वर्ल्ड के हम लोग सारे के सारे टेक्स्ट को उठाकर क्या कर दें, एक सॉफ्ट फॉर्म में लेकर आ जाएं, ठीक है। अब आहिस्ता आहिस्ता जिस जिस तरह से हम हम लोगों ने काम देखा, काम हुआ होगा, उसके ऊपर हम तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले आ जाते हैं हमारे पास 1991 में जॉन सिंक्लेयर का है। इसकी जो डिस्क्रिप्शन है कि हिस्ट्री ऑफ corpus linguistic के बारे में वो 1991 के टाइम पीरियड में आ जाती है कि इसने, इस बंदे ने जो काम किया था, इस लिंग्विस्ट ने, वो क्या किया था कि इसने corpus linguistics के जो डेवलपमेंट है प्रेजेंट की, इसको आज जो पॉपुलर पॉपुलैरिटी मिली है corpus linguistics को, वो जॉन सिंक्लेयर की वजह से ही मिली थी, ठीक है। ये तो बात ऑब्वियस है कि चेंजेस जो हैं किसी भी जगह पे, जब आ, किसी भी जगह पे जो चेंजेस आते हैं सबसे पहले वो क्या लगते हैं, इम्पॉसिबल लगते हैं, ठीक, ये बात तो क्लियर हो गई। तो हम कि किसको कहते हैं, 1991 में जॉन सिंक्लेयर ने ही इसको क्या किया था, इंट्रोड्यूस करवाया था। यूँ कह सकते हैं कि इंट्रोड्यूस करवाया था, यानी कि इसने ही कहा था कि हम मतलब कि एक इम्पॉसिबल टास्क को पॉसिबल करके दिखाएंगे, ठीक हो गया। उसके बाद है जी 1991 से हम अगर थोड़ा सा आगे थोड़ा आगे आ जाए तो वह 1999 का टाइम पीरियड, उसमें नोम चॉम्स्की जो है उसका आ जाता है कि वो एक बहुत ही यानी कि इन्फ्लुएंशियल क्रिटिक है corpus linguistics के बारे में, जो क्या क्या कहते हैं कि ये जो corpus linguistics है ये बिल्कुल ही फजूल सी चीज़ है, यानी कि अप्रोप्रिएट नहीं है। अच्छा, अब अब corpus linguistics जो आज हम देख रहे हैं वो कहते हैं कि ये एक लिंग्विस्टिक फिनोमिना है जिसमें large collection of machine readable text जो है एग्जिस्ट करते हैं। वो तो हमारे सामने है, ये बात क्लियर हो चुकी है कि लार्ज जो रीडेबल मशीन टेक्स्ट हैं वो आज एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो नाइन्टीज़ में, नाइनटीन नाइन्टीज़ में जब जो चॉम्स्की का टाइम पीरियड था उसने इसको क्रिटिसाइज़ किया था कि क्या आप लोग एक, एक इतने ल्यूनेटिक वर्क को जो इन क्या है इन इनअप्रोप्रिएट है, ठीक, ये बात ठीक नहीं है, आप लोग इतना वर्ल्ड के सारे के सारे आप लैंग्वेजेस को आप किस तरह से एक कंप्यूटर रीडेबल टेक्स्ट में लेके आ सकते हैं, ठीक हो गया। लेकिन फिर भी इसी के यानी कि क्रिटिसिज्म की वजह से ही corpus linguistics जो है वो आज अपने इस स्टेटस को पहुंच चुका है जो कि हम लोगों के सामने है। उसके बाद अगर हम देखें विल्सन एंड मैकेनरी, इन दोनों का जो corpus linguistic है, ये इनकी जो टर्म यूज़ की जाती है, इन लोगों ने क्या किया था 1950s में, थोड़ा सा यानी कि पीछे चले जाएं तो जब स्ट्रक्चरलिज्म चल रहा था linguistic science में, तब इन्होंने क्या किया था, इन्होंने ये वो फिर तब उस टाइम पे ही थोड़ा सा यानी कि कॉन्सेप्ट जो है इंट्रोड्यूस करवा दिया था कि क्या corpus linguistics जो है इसको हम किस तरह से। उसके अलावा अगर बात की जाए फेमस लिंग्विस्ट्स की, जिन्होंने यानी कि स्ट्रक्चरलिस्ट ट्रेडिशन के जो थे, जिनका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस रहा है corpus linguistics की डेवलपमेंट में, उनमें ये जो इम्पोर्टेंट नाम है वो हमारे सामने है, ठीक हो गया। उसके बाद है जी, अगर हम देखें कि corpus बेस्ड जो वर्क है यानी कि 1950s में, तो वो क्या है। अच्छा, उसमें जी अगर हम corpus बेस्ड जो वर्क है अर्ली नाइन्टीज़, जिसमें हमने अभी बात की है 1950s की। अच्छा, 1950s से अगर हम आगे चले जाएं, यानी कि जो एम्पेरिकल स्टडीज़ थी 1897 की, थोड़ा सा पीछे, ठीक है, यानी कि जब फ्रीक्वेंसी और डिस्ट्रीब्यूशन के जब अगर हम क्या हो जाता है, कंपैरिजन आ जाता है। अच्छा, यहाँ पे ये जो corpus बेस्ड वर्क हैं, यानी कि 1950s तक, 1950s से पहले जो भी corpus बेस्ड वर्क थे, अभी हम लोगों ने बात की है कि जब भी किसी चीज़ के ऊपर क्रिटिसिज्म बहुत ज़्यादा होता है ना, एक चेंज लाने के लिए क्या होता है, पहले जो काम इम्पॉसिबल लग रहा होता है, चेंज इतनी आसानी से नहीं आ जाते, ठीक हो गया, उसको बहुत ही ज़्यादा क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ता है, ये तो हमारे सामने ही है। तो जो क्रिटिसिज्म है इसका बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट रहा है आज हमारे पास corpus linguistics के डेवलपमेंट में, यानी कि ये जो इसकी स्पेल स्टार्ट में 1897 में जो केडिंग ने स्टार्ट किया था, उसने क्या किया था, कंपेयर किया था frequency distribution of letters and sequences of letters to retrieve spelling conventions from it. 1897 में उसने थोड़ा सा मतलब क्या कर दिया है, काम कर दिया है, ठीक है। अब ये 1897 में उसके बाद जी आ, काम होता रहा, क्रिटिसिज्म होता रहा, यानी कि किस तरह अगर सर्वाइव हो सक सर्वाइव किया corpus linguistics ने स्टिल, यानी कि हम ये नहीं कह सकते कि इसको corpus linguistics का ही नाम दिया जाता होगा। ये तो आज हमारे पास ये जो इसका एक स्टैंडर्ड स्टेटस है वो हम लोगों के सामने है corpus linguistics की फॉर्म में। लेकिन जो उस टाइम पे एक लार्ज corpus यानी कि जो टेक्स्ट उन्होंने गैदर किया था उसने केडिंग ने, तो वो क्या था, उसमें 11 मिलियन जो है जर्मन वर्ड्स थे वो उसने गैदर किए थे और एक सॉफ्ट फॉर्म में, ठीक हो गया। अब जी यहाँ पे ये बात जो है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि जो क्रिटिसिज्म है उसने क्या किया था, बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट किया था कि 1950s और उससे पहले और उससे बाद, 1950s से पहले और 1950s के बाद के बहुत से जो लोग थे, जिसमें स्पेशली नाम आ जाता है नोम चॉम्स्की का, कि इसकी जो फाइंडिंग्स हैं और इसका जो क्रिटिसिज्म है ये बहुत ही यूज़फुल रहा है एक corpus linguistics को आज एक स्टैंडर्ड फॉर्म में, एक स्टैंडर्ड स्टेटस में लेकर आने में, ठीक है।
नोम चॉम्स्की ने क्या किया था, इसने ऐसी रीजंस दी थी और इतना इसको इन्फ्लुएंस किया था इस कि हम लिंग्विस्टिक में एक नया चेंज आ गया था, ठीक है। अच्छा, अब हम देखें अगर स्कोप ऑफ corpus linguistics की, स्कोप किस चीज़ को कहते हैं, किसी भी टॉपिक का, सपोज that corpus linguistic है हमारे पास टॉपिक, तो इसकी जो इम्पोर्टेंस है डिफरेंट फील्ड्स में, तो वो क्या कहलाएगा, इस corpus linguistics का स्कोप कहलाएगा। सबसे पहले हमारे पास मीडिया स्पेशलिस्ट और इंफॉर्मेशन रिट्रीवर्स जो हैं वो corpus linguistics को यूज़ करते हैं। ये उनके लिए एक बहुत ही यूज़फुल डिवाइस है, मैकेनिज्म है, जिसमें वो क्या करते हैं, अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन को, टेक्स्ट को दूसरे linguistic knowledge base से क्या करते हैं, उसे एक्सट्रैक्ट करते हैं। यानी कि वो corpus linguistics को दूसरे जो नॉलेज हैं उनसे, उनके साथ कंपेयर करके, उनके साथ जो भी उन लोगों का यानी कि मैकेनिज़्म होता है, तो इन्फॉर्मेशन को रिट्रीव करने के लिए वो क्या यूज़ करते हैं, corpus linguistics को यूज़ करते हैं। ठीक हो गया। जिसमें हम लोगों को क्या पता चलता है कि किसी भी अगर सपोज that item items को, वर्ड्स को इंडेक्स करना हो या फिर क्या करना हो, समराइज़ करना हो, तो किसी भी टॉपिक की हम लोगों को इम्पोर्टेंस का पता चलाना हो तो क्या करते हैं, वो उसको एनालाइज एनालिसिस कर लेते हैं और ये जो रिजल्ट्स हमारे पास आ जाते हैं सॉफ्ट फॉर्म में, यानी कि कंपैरेटिव एनालिसिस कंप्यूटर के थ्रू जब हम करते हैं तो वो क्या होता है, हमारे पास एक क्विक रिस्पॉन्स हम लोगों को एक क्विक रिजल्ट मिल जाता है। तो मीडिया स्पेशलिस्ट जो है वो इस corpus linguistics को इस काम के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हैं। उसके बाद है हमारे पास कंप्यूटेशनल लिंग्विस्ट्स, वो क्या करते हैं, वो corpus linguistics को यूज़ करते हैं ताकि वो इंटीग्रेट कर सकें किस चीज़ को, अपने वर्क को स्टैटिस्टिकल रेगुलरिटीज़ के साथ, ठीक है, जो कि corpus में हम लोगों के पास यूज़ की जाती हैं, वो है यानी कि सपोज that अभी हम लोगों ने जैसे बात की है कि किसी भी वर्क की इम्पोर्टेंस का उन लोगों को अगर पता चलाना हो तो वो क्या करेंगे, एक कंपैरेटिव स्टडी कर लेते हैं, ठीक हो गया। और हमें पता है कि कंप्यूटर के थ्रू हमें उस चीज़ का एक क्विक रिजल्ट जो है वो हमारे सामने आ जाता है कि किसी भी चीज़ का अगर हम कंपैरिजन करना चाहें तो उसमें corpus का बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है। Corpus as a source of data and knowledge base, ये तो हो गया हमारे पास कंप्यूटेशनल लिंग्विस्टिक्स में आ गया। स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स जो है इसकी, ये हम लोगों ने इसकी बात इसके बारे में बात कर ली है कि, कि स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स जो हैं यानी कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं आउटपुट देने के लिए, यानी कि रिजल्ट्स देने के लिए। एनालाइज जो कॉर्पोरा है क्विक रिजल्ट्स लेने के लिए वो हमारे पास स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स यूज़ की जाती हैं। मशीन ट्रांसलेटर्स जो हैं वो भी एक्सेस कर सकते हैं corpus linguistics को, क्योंकि ये जो corpus linguistics है इसमें क्या आ जाती है कि कैपेबिलिटी है किसी भी सिस्टम की, वो स्पेसिफिक जो corpus हमारे पास कॉर्पोरा यूज़ किया जा रहा है उसमें हम लोगों को ट्रेडिशनल जो नॉलेज बेस्ड अप्रोचेज़ हैं उनको उनकी सप्लीमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मशीन ट्रांसलेटर्स किसी भी चीज़ के ऊपर अगर लिखा हुआ हो, जैसे लैंग्वेज प्रोसेसिंग में यूज़ किया जाते हैं कि वर्ड्स के ऊपर ऑन ऑफ का किसी भी मशीन के ऊपर ऑन ऑफ़ के जो वर्ड्स लिखे जाते हैं, ठीक है, ऑन ऑफ़ स्पीड के, तो ये सारे के सारे जो हैं मशीन के हमारे हमारे पास जो वर्ड्स हम आम रूटीन में यूज़ कर रहे होते हैं, हायर स्पीड क्या लिखा जाता है, वॉल्यूम का, और उसके बाद ऑन है, ऑफ़ हो गया, ओके के, ये सारे जो मशीन्स के ऊपर जो बटन्स लगे होते हैं उनको, उनके किस चीज़ के लिए, एप्लीकेशन के लिए कि हम किस तरह से उन मशीन्स को यूज़ कर सकते हैं और अपने काम में ले आ सकते हैं। ये सारे का सारा किस वजह से पॉसिबल हो सका है, इस corpus linguistics की वजह से पॉसिबल हो सका है। The language processing The language processing people benefit more and more from the development of corpus of various types since both raw and annotated corpora. Raw corpus क्या होता है, जिस पर कोई भी काम ना किया गया हो, और एनोटेटेड कॉर्पोरा वो कॉर्पस, वो टेक्स्ट जिसके ऊपर कोई ना कोई काम हो चुका हो, जिसको थोड़ा बहुत एनालाइज किया जा चुका हो, ठीक है। यानी कि लैंग्वेज प्रोसेसिंग के लैंग्वेज प्रोसेसिंग के ऊपर किसी भी लैंग्वेज को जब हम प्रोसेस कर रहे होते हैं, उसका रॉ डेटा जो है और उसका जो एनोटेटेड डेटा है उसको हम कंपेयर करके किसी एक वैलिड रिजल्ट तक पहुंच सकते हैं। उसके अलावा इस corpus linguistics के दूसरे फील्ड्स में अगर हम इसका वर्क वर्क देखें तो वो डिफरेंट जो फील्ड्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है ये corpus linguistics, जैसे कि इन रिसर्चर्स बहुत ज़्यादा इस, इसको यूज़ करते हैं, टेक्नोलॉजिस्ट यूज़ करते हैं, writers, lexicographers, academicians, teachers, students, हर कोई हता कि आज इसको यूज़ कर रहा है corpus linguistics को अपने क्विक रिजल्ट्स के लिए, अपने वैलिड रिजल्ट्स के लिए, या फिर किसी भी लैंग्वेज को प्रोसेस करने के लिए। ज़रूरी नहीं है कि लैंग्वेज को प्रोसेस किया जाए। अभी हम लोगों ने बात की है कि वो क्या करते हैं, मशीन ट्रांसलेटर्स में भी इसको, मशीन की जो ट्रांसलेटर्स यानी कि उसके ऊपर जो वर्ड्स लिखे होते हैं उसमें भी ये बहुत ज़्यादा इसका यूज़ हो रहा है। ये तो हो गई इसके स्कोप। अब हम देखें कि corpus की थोड़ी बहुत लिमिटेशंस भी हैं। सबसे पहले अभी हमने बात की है कि लैक ऑफ linguistic जन जनरेटिविटी के जो ग्रामर है वो क्या हो जाती है, उसको उसमें यानी कि जनरेटिविटी नहीं है। अब सबसे पहले अभी हमने बात की है कि नोम चॉम्स्की जो है ये बहुत ही बड़ा क्रिटिक रहा है corpus linguistics के ऊपर। अच्छा, ये इसका जो आर्ग्यूमेंट है वो कहता है कि कोई भी नेचुरल corpus जो है वो ठीक नहीं होगी बल्कि स्क्यूड हो जाएगी, गलत हो जाएगी। वो किस वजह से corpus linguistics गलत हो जाएगी, स्क्यूड हो जाएगी, क्योंकि उसमें क्या है, कुछ जो वर्ड्स हैं वो क्या होंगे, उसकी प्रोनाउंसिएशन फॉल्स हो जाएगी, सपोज that वो इम्पोलाइट हो जाएंगे। कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिसे हम अपनी लैंग्वेज में as it is, suppose that एक हिंदी और हिंदी में या फिर उर्दू में एक वर्ड है, कोई भी दुपट्टा है, तो हम उसे इंग्लिश में भी बिल्कुल एज it is वही वर्ड लिख देते हैं, ठीक हो गया। अब इसकी कोई कोई भी दूसरा वर्ड हम हमारे पास नहीं है। हाँ, आजकल जो भी मतलब एक नए वर्ड्स दिए जा रहे हैं, लेकिन मोस्टली जो वर्ड्स हैं वो क्या है, एज it is किसी भी लैंग्वेज के दूसरी लैंग्वेज में यूज़ हो रहे होते हैं, क्योंकि उसकी कोई भी ट्रांसलेशन नहीं होती, ठीक है। उसके अलावा जी क्या है, कुछ वर्ड्स जो हैं इम्पोलाइट हो जा हो जाते हैं और कुछ की जो डिस्क्रिप्शन है वो स्क्यूड हो जाती है। तो इस तरह से क्या होता है कि लैंग्वेज जो है उसकी जो ओरिजिनलिटी है, जो उसकी जो नेचुरल उसकी अकरेंस है वो क्या होती है, वो वाइडली स्क्यूड हो जाती है। यानी कि अब जो भी लिंग्विस्टिक है, यानी कि जो भी लैंग्वेज हम यूज़ कर रहे हैं वो जनरेटिव नहीं होती। हम उसको जब हम उसको प्रोसेस करने लगते हैं तो उसके मतलब मीनिंग्स जो हैं वो सारे के सारे चेंज हो जाते हैं। टेक्निकल डिफ़िकल्टीज़ क्या आ जाती हैं? अब अभी हमने बात की है कि corpus linguistics की जब हम बात करते हैं तो हम क्या करते हैं, मशीन रीडेबल टेक्स्ट की, या फिर हम बात करते हैं कंप्यूटर corpus linguistics की बात करते हैं। तो जो corpus बिल्डिंग है ये सारे का सारा क्या है, एक लार्ज स्केल के ऊपर होता है, मल्टी डायरेक्शनल है और इसमें ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, जिसमें क्या हो जाता है, जो मशीन्स हैं और या फिर जो मशीनरी है वो बहुत से जो कंट्रीज़ हैं, जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, वो क्या कर सकते हैं, अफोर्ड ही नहीं कर सकते। तो ये क्या हो गया, एक एक्सपेंसिव टास्क हो गया। तो टेक्निकल डिफ़िकल्टीज तो यहीं पे ही सारी की सारी प्रोड्यूस हो गई कि ये क्या है, एक ट्रबलसम टास्क है जिसमें कॉम्प्लेक्स है, टाइम कंज्यूमिंग है और इनएक्सपीरियंस्ड पर्सन है, लोगों को इसका नॉलेज ही नहीं है, तो टेक्निकल डिफ़िकल्टीज तो ऑटोमेटिकली आ जाएंगी। Lack of text from dialogues. अच्छा, आज के दौर में अगर हम बात करें इसकी कि हमारी जो डेली लाइफ की जो कॉन्वर्सेशन है, जो डेली लाइफ की है, ठीक है, आज के दौर में जब हम डेली लाइफ कॉन्वर्सेशन कर रहे होते हैं तो हम उस उसको क्या करते हैं, उन डायलॉग्स को भी हम एज it is नहीं प्रोड्यूस कर पा रहे होते। हाँ हाँ हम क्या करते हैं, पेपर रीडिंग कर सकते हैं, सारा कुछ कर सकते हैं, लेकिन जो एक नेचुरली जो हम टेक्स्ट प्रोड्यूस करना चाह रहे होते हैं एक कम्युनिकेशन के दौरान, डायलॉग के दौरान, तो जो हमारी कॉन्वर्सेशन चल रही होती है तो उसमें नेचुरल नेचुरल कुछ नहीं हो रहा होता, सारा क्या होता है, एक प्री प्लान्ड प्रोग्राम होता है, ठीक है। तो इसमें क्या आ जाती है, lack of text from dialogues आ गया, lack of information from visual elements. इसके बारे में अगर बात करें तो corpus जो है इसमें ग्राफ्स नहीं होते, टेबल्स नहीं होती, पिक्चर्स नहीं होती, डायग्राम्स नहीं होते, फिगर्स नहीं होते, इमेजेस और फार्मूलाज बिल्कुल नहीं होते। क्यों ये सारी चीज़ें क्यों नहीं होती? क्योंकि हम पहले से जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डेटा है उसी चीज़ को हम क्या कर रहे हैं, सॉफ्ट फॉर्म में लेके आ रहे हैं। जो पहले से जिस चीज़ के ऊपर काम किया जा चुका है वही सारा कुछ लेके आ रहे हैं। इसमें नया तो कुछ नहीं होगा, इसमें विजुअल एलिमेंट्स नहीं होंगे, ग्राफ्स नहीं होंगे। अगर हम जो कुछ बोल रहे हैं वो वर्ड्स हैं, हमारे जो स्पीच साउंड्स है उसको हम, जो हमारी बातें हैं उसको हम वर्ड्स में ही लिख सकते हैं, उसको हम पिक्चर्स में किसी भी और चीज़ में डिस्क्राइब बहुत ही कम ही कर सकते हैं। तो ये हो गया, इसके विजुअल एलिमेंट्स भी बहुत ज़्यादा कम होते हैं इसमें। आज का जो हमारा टॉपिक था वो यहीं पे एंड होता है। तो इसमें हम लोगों ने क्या देखा है, सबसे पहले हम लोगों ने बात की है कि corpus क्या है, corpus linguistics क्या है और corpus का वर्ड जो है वो ओरिजिनेट किस तरह से हुआ है, इसकी इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा है और कित डिफरेंट फील्ड्स में इसका कितना ज़्यादा कितना ज़्यादा इसकी इंपॉर्टेंस है, इसका यूज़ क्या है। और उसके अलावा हम लोगों ने देखा है कि ये जो क्रिटिसिज्म होता है किसी भी चीज़ के ऊपर, जैसे कि नोम चॉम्स्की जो उसका जो इन्फ्लुएंस है वो भी बहुत ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि किसी भी चीज़ को चेंज जब हम किसी भी चीज़ में लाना चाह रहे होते हैं तो वो टास्क सबसे पहले इम्पॉसिबल लगता है और उस इम्पॉसिबल को पॉसिबल बनाने के लिए जो क्रिटिक्स का इन्फ्लुएंस है, जैसा कि नोम चॉम्स्की का, वो corpus linguistics के ऊपर बहुत ज़्यादा है, जिसने आज एक स्टैंडर्ड फॉर्म में corpus linguistics को उसका प्रेजेंट स्टेटस जो है वो दे दिया है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो यहीं पे एंड होता है। उम्मीद है।